अब हम देखते हैं Cerebral Palsy में इसका क्लिनिकल Sign & Symptoms क्या होता है। एट बर्थ, बर्थ के समय में क्लिनिकल Sign & Symptoms बच्चे में क्या क्या मिलेगा, वो baby with CP may seem flaccid and floppy. जैसे स्पास्टिक बताया जा रहा था कि मतलब टाइटनेस हो रहा था स्किन का, वैसे फ्लैसिडिटी मतलब होता है कि लूज, पूरा बॉडी ढीला ढाला रहेगा। फ्लैसिड एंड फ्लॉपी का मतलब पूरा बॉडी ढीला ढाला, कोई कस रहेगा ही नहीं उसमें, टाइटनेस कुछ रहेगा ही नहीं, एकदम लुंज पुंज टाइप रहेगा। तो उसके बाद होता है may not cry immediately after birth and skin may turn pale and bluish. बच्चा जब जन्म लेता है उस टाइम रोएगा नहीं, तो रोएगा नहीं तो ब्रेन को ऑक्सीजन पहुंचेगा, रोएगा तो मुंह खुलेगा, हवा से हवा उसके लंग में, लंग्स में जाएगी, लंग्स से क्या होगा कि ऑक्सीजन ब्रेन को जाएगा ब्लड के थ्रू। वो नहीं हो पाने की वजह से क्या होता है कि प्रॉपर ब्लड सप्लाई बॉडी को नहीं होता है, तो क्या होता है स्किन उसका हल्का पीला कलर का या ब्लूइश कलर का हो जाता है, लैक ऑफ ब्लड सप्लाई के चलते। तो ये होता है, ये तो बर्थ के टाइम का हो गया। ड्यूरिंग फर्स्ट ईयर, पहले साल के दौरान बच्चे में क्या क्या होता है, difficulties in feeding, sucking, swallowing. बच्चे में क्या होगा कि खाने में प्रॉब्लम होगी, दूध नहीं पी सकेगा बोतल से, सकिंग नहीं कर पाएगा, कुछ घोट नहीं पाएगा, उगल देता है बच्चा। जबकि नॉर्मल बच्चे ऐसा कर लेते हैं, दूध पीने में कोई दिक्कत नहीं होती है। चोक और गैज ऑफ एंड फोर मंथ्स, कभी कभी क्या होता है कि गला घुटने टाइप बच्चे का होने लगता है, अचानक से अनकॉन्शियस टाइप होने लगेगा, बेचैन हो जाएगा, तो ये कुछ महीनों तक होता है। उसके बाद होता है cry excessively, very irritable और नॉट क्राई एट ऑल। कभी कभी क्या होता है किसी किसी केस में बच्चा खूब रोएगा, बहुत इरिटेट करेगा, वो खुद इरिटेट हो रहेगा, रोते रहेगा। किसी किसी केस में होगा कि बिल्कुल चुप रहेगा, किसी भी बात पे चोट लग जाए, कुछ भी हो जाए, रोएगा ही नहीं। वो एबनॉर्मली क्वाइट बोलते हैं उसको, मतलब कि नॉर्मल बच्चे तो थोड़ा सा हो तो उस पर रिएक्शन देते हैं, थोड़ा चोट लग जाए या फिर किसी भी तरह का ये हो, लेकिन ये एबनॉर्मली क्वाइट मतलब कि एकदम चुप रहेंगे। डेवलपमेंटल डिले, नॉर्मल बच्चा में जो डेवलपमेंट होता है, नॉर्मल माइलस्टोन जो डेवलपमेंट का होता है, इसमें डिले होता है, शारीरिक विकास नहीं होगा, बौद्धिक विकास नहीं होगा। बॉडी में स्टीफन ड्यूरिंग एडीएल एक्टिविटीज, क्या होता है कि बॉडी बच्चा को क्या किया जाएगा, ड्रेसिंग किया जाएगा या फिर खिलाने के लिए ले जाया जाए या फिर कोई काम किया जाए, तो उसमें क्या होगा कि उसको खड़ा किया जाएगा। इस सब में क्या करेगा कि बॉडी को स्टीफ कर लेगा बच्चा।
Body is too flail और स्टिफ, या तो बॉडी पूरा लुंज पुंज रहेगा, एकदम ढीला ढाला, एकदम वो अपने पैर पे खड़ा हो ही नहीं पाएगा, बैठाया जाएगा तो उलट जाएगा, गर्दन को नहीं संभाल पाएगा। और नहीं तो क्या होता है कि कहीं कहीं बहुत ही ज़्यादा स्टीफ हो जाएगा, पैर जब सीधा कर लेगा तो आप कितना भी मोड़ना चाहें मोड़ने नहीं देगा, तो ये होता है। Baby can't hold और नेक प्रॉपरली, होल्ड हेड और नेक प्रॉपरली, मतलब बच्चे को जब बैठाया जाएगा तो क्या करेगा कि उसको गर्दन को पकड़ के रखना चाहिए, नहीं तो क्या करता है कि हेड को और नेक को प्रॉपरली होल्ड नहीं कर पाता, थोड़ा सा भी छोड़ा जाएगा तो ऐसे नेक गिर जाएगा, तो इसमें इंजरी भी हो सकती है। इसलिए बच्चे को, सीपी वाले बच्चे को संभाल के तब उठाना बैठाना होता है। Arm and leg movement diminished, arm और लेग का मूवमेंट घट जाएगा, डिमिनिश्ड हो जाएगा। मे ट्विच कंट्रोल अनकंट्रोलेबली, क्या होगा कि ये मूवमेंट तो ऐसे ही रेस्ट उसका घटा हुआ है क्योंकि मसल प्रॉपर रूप से फंक्शनिंग कर नहीं रहे, कहीं फ्लैसिड मसल है, कहीं स्पास्टिक हो जा रहा है, तो उसका तो मूवमेंट घट ही जाएगा। मे ट्विच अनकंट्रोल, कभी कभी क्या होगा अचानक से हाथ पैर मुड़ जाएगा, उसका अनकंट्रोलेबल, वो वो चूँकि कंट्रोल में है ही नहीं, तो इसलिए ऐसा हो जाता है। इम्पेयर्ड कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन तो इम्पेयर्ड होगा। जैसे क्या होगा, नॉर्मल बच्चे जो होते हैं वो भले किसी को देखें कुछ रिएक्शन दे ना दें, मम्मी को अपने देखते हैं तो देख के मुस्कुराते हैं, लेकिन इस तरह के बच्चों में मम्मी को देख के भी मुस्कुराने का, मुस्कुराएगा कि नहीं मुस्कुराएगा ऐसा कुछ नहीं होता, तो उस पर भी रिएक्ट नहीं कर पाएगा। नॉर्मल बच्चों में उनके बच्चों का नाम लिया जाता है तो वो क्या होता है कि ध्यान से सुनते हैं, रिएक्ट करते हैं, रिस्पॉन्ड करते हैं, लेकिन क्या होता है कि इस तरह के बच्चों में उस तरह का कोई रिस्पॉन्स नहीं होता। Child may not use both hands in coordinated manner, दोनों हाथ को कोऑर्डिनेटेड मैनर में नहीं यूज कर पाएगा, कोऑर्डिनेशन लॉस्ट होता है। जैसे कि खिलौना दिया जाए तो बच्चे जनरली पकड़ लेते हैं, लेकिन इस तरह के बच्चे दोनों हाथ से नहीं पकड़ पाते। ड्रूलिंग ऑफ सलाइवा, क्योंकि उसका फेशियल मसल भी हैम्पर्ड होता है, ये भी अफेक्ट होता है, इसलिए क्या होता है कि मुंह खुला रहेगा तो सलाइवा लार गिरते रहेगा मुंह से, दोनों साइड से लार गिरते रहेगा। अब देखते हैं सीपी का मोटर सिम्टम्स। मोटर सिम्टम्स में होगा abnormalities in muscle tone. Muscle का नॉर्मल टोन ये होता है, इससे कम हुआ मसल लटक गया तो उसको हाइपोटोनिक मसल बोलते हैं। एथलीट लोग में टाइट होता है उसको हाइपरटोनिक बोलते हैं, और कम हो गया तो उसको हाइपोटोनिक।
Abnormalities in muscle tone, strength and coordination. Muscle के स्ट्रेंथ में भी एबनॉर्मलिटी होगी, किसी का हाइपर हो जाएगा और किसी का हाइपोटोनिक रहेगा तो उसके हिसाब से स्ट्रेंथ होगा। और कोऑर्डिनेशन, मसल कोऑर्डिनेशन भी प्रॉपर नहीं होगा, जिसकी वजह से कोई भी फंक्शन ईजिली नहीं हो पाता। Skeletal and joint development impaired, क्या होता है कि बोन का ग्रोथ इम्पेयर्ड हो जाएगा, बच्चे का फिजिकल डेवलपमेंट इम्पेयर्ड हो जाता है, तो स्केलेटल और जॉइंट भी, इसका भी ग्रोथ इम्पेयर्ड हो जाता है इसमें। तो वो क्या करेगा कि डिफॉर्मिटी होगा, तो डिफॉर्मिटी में जैसे कर्व्ड स्पाइन हो गया, फिक्स जॉइंट हो गया, एटसेट्रा। कर्व्ड स्पाइन मतलब स्पाइन टेढ़ा हो जाना, ये सब होता है। उसके बाद डिलेड माइलस्टोन, माइलस्टोन डिले होता ही है, नॉर्मल बच्चों के कंपैरिजन में इस तरह के बच्चों का माइलस्टोन डिले होता है। That is delay in achieving voluntary control, मतलब कि वॉलंटरी कंट्रोल अचीव करने में उसको टाइम लगेगा। नॉर्मल बच्चा जो कि एक अपना माइलस्टोन सबका सेट होता है कि हाँ इतने में साल भर में खड़ा हो जाएगा या फिर इतने टाइम में बोलने लगेगा, उस तरह का जो होता है इसमें डिले होता है। जैसे कि रोलिंग में इसको प्रॉब्लम होती है बच्चे को, सीटिंग, अपराइट सीटिंग में प्रॉब्लम होती है, सीधा बैठ नहीं सकता है, वो गर्दन नहीं संभाल पाता, यहाँ कमर को संभाल नहीं पाता, गिर जाता। स्टैंडिंग में प्रॉब्लम होगी, फेशियल मसल अफेक्ट होने की वजह से स्पीच में प्रॉब्लम होती है, वॉकिंग में प्रॉब्लम होगी, हेड मूवमेंट, हेड को कंट्रोल कर ही नहीं पाएगा तो इसलिए हेड के मूवमेंट में प्रॉब्लम होती है। Most common sign is abnormal muscle tone. इस तरह का मोटर सिम्टम में देखेंगे तो एबनॉर्मल मसल टोन होगा, हाइपरटोनिया, हाइपोटोनिया। हाइपरटोनिया मतलब कि ज़्यादा टाइट हो गया, हाइपोटोनिया में लूज हो गया। नॉर्मल मसल टोन जो होता है उसके से एबनॉर्मल हो जाता है। डिस्टोनिया एक टाइप होता है, डिस्टोनिया एक टर्म आता है इसमें। डिस्टोनिया जैसे हाइपरटोनिया, हाइपोटोनिया का तो मतलब समझ में आता है कि एक में बढ़ा जा रहा है मसल टोन, एक में घट जा रहा है। डिस्टोनिया में क्या होता है कि फ्लक्चुएटिंग मसल टोन, किसी किसी मूवमेंट में क्या होगा कि अचानक से स्ट्रिक्ट कर देगा बच्चा, पूरा स्ट्रिक्ट हो जाएगा तो वहाँ मसल का टोन बढ़ गया। और कहीं कहीं क्या होगा कि मसल का टोन लूज हो जाएगा, तो ये फ्लक्चुएट फ्लक्चुएटिंग मसल टोन होता है। मिक्स्ड टोन होता है। मिक्स्ड टोन में क्या होता है कि increase tone on voluntary movement whereas trunk may be hypertonic. मतलब कह रहा है कि वॉलंटरी मूवमेंट जब करेंगे तो वहाँ तो है कि यहाँ मसल का टोन बढ़ जाएगा, मतलब हाइपरटोनिक हो जाएगा। लेकिन क्या होता है कि हाथ पैर में चलिए वो ठीक हो गया, लेकिन ट्रंक का जो भी मसल होगा वो हाइपोटोनिक रहता है, तो इसकी वजह से भी बैलेंस बिगड़ता है।
मसल स्पाज्म, मसल स्पाज्म का मतलब होता है कि tightness of muscle, spastic CP में ये ज़्यादा, ज़्यादा मिलता है। तो मसल स्पाज्म में क्या होता है कि uncontrollable sustained and painful muscular contraction, खुद से कंट्रोल नहीं होगा, सस्टेन रहेगा लगातार वो रह रहा है और पेनफुल होगा। जब ज़्यादा ये टाइट रहेगा, लंबे समय तक पूरा टाइटनेस हो जाएगा तो ये पेनफुल हो जाता है। क्लोनस, क्लोनस एक सिम्टम होता है सीपी के बच्चों में। इसमें क्या होता है कि uncontrollable jerky muscle contraction that cause rapid tapping movement of the feet और flapping movement at the wrist. इसमें क्या होता है कि क्लोनस में अनकंट्रोलेबल मूवमेंट होगा। अगर जैसे पैर का यहाँ, अ, नी को टैप करते हैं तो उसके बाद अचानक से उसका जर्क ये होने लगेगा, तो वो इंक्रीज हो जाता है जर्क इसका। और अन-, ये क्या होगा कि लगातार कॉन्ट्रैक्ट होते जाएगा, को-, अ, इसको, अ, कंट्रोल किया ही नहीं जा सकता, तो क्लोनस में ये होता। तो ये हो गया क्लिनिकल Sign & Symptoms में मोटर सिम्टम्स हमारा। नॉर्मल रिफ्लेक्स एसोसिएटेड प्रॉब्लम्स, तो देखते हैं कि, अ, बच्चों में जो होता है नॉर्मल रिफ्लेक्स जो होता है ये इस तरह के सीपी वाले बच्चों में एबनॉर्मलिटी उस तरह की आती है, उसके बारे में डिटेल में देखते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि palmar grasp reflex. Palmar grasp reflex क्या होता है कि ये चार से छः महीने में डिसअपियर हो जाता है बच्चे में। इसमें अ, होता है क्या कि characterise by closing the fist as the palm is touched. जब बच्चे का पाम टच किया जाएगा, हथेली को उसके टच किया जाएगा तो क्या करेगा कि ऐसे बंद कर लेगा, तो ये पामर ग्रास्प रिफ्लेक्स होता है। ये नॉर्मल बच्चे में होता है, सीपी वाले बच्चे में ये लॉस्ट हो जाता है। प्लेसिंग रिफ्लेक्स, प्लेसिंग रिफ्लेक्स में क्या होता है कि should disappeared by five months, पाँच महीने तक में ये डिसअपियर हो जाता है। Infant is held upright and the heels touch the ground surface, ground surface, the legs curl up. इसमें क्या होता है कि बच्चा को क्या किया जाता है कि सीधा पकड़ा जाता है और उसको जैसे ग्राउंड सरफेस पे टच कराया जाएगा तो क्या करेगा कि वो पैर अचानक से अपना कर्ल अप ऐसे मोड़ लेगा, ऐसे घुमा लेगा, ऐसे ऐसे चलने लगता है। तो ये होता है हमारा प्लेसिंग रिफ्लेक्स। अब देखते हैं मोरो, इसको स्टार्टल रिफ्लेक्स भी बोलते हैं। Usually integrates in six months, six months में इंटीग्रेट होता है ये। The head suddenly falls back, the arms extended. अचानक से बच्चे का जब सिर पीछे की तरफ आएगा तो आर्म उसका क्या होगा कि ऐसे एक्सटेंड हो जाएगा, बच-, ऐसे होता है ना। तो ये होता है स्टार्टल या Moro reflex. Spinal galant should disappear between three to nine months, तीन से नौ महीने में ये डिसअपियर हो जाता है। Characterize by lying on stomach, the body curls to the side that is touch down. क्या होता है कि बच्चा जब ऐसे पेट के बल लेटा हुआ है तो उसको अगर जिस साइड से टच करें, लेफ्ट साइड से टच करेंगे तो हेड उधर घुमाएगा, राइट साइड से टच करेंगे तो हेड उधर घुमाएगा।
Spinal Galant reflex should disappear by between 3 to 9 months. Lying on stomach, the body curls to the side that is touched down. इसमें क्या होता है कि बच्चा प्रोन लेटा हुआ है, ऐसे पेट के बल लेटा हुआ है, अब जिस साइड से उसको टच करेंगे उस साइड वो अपना हेड घुमाएगा, नेक को उस साइड घुमाएगा। जैसे राइट साइड से टच कर रहे हैं तो राइट साइड देखेगा, लेफ्ट साइड से टच कर रहे हैं तो लेफ्ट साइड देखेगा। Asymmetrical tonic neck reflex, ATNR बोलते हैं इसको। तो ATNR में क्या होता है कि should disappear at 6 month, ये 6 महीने में डिसअपियर हो जाता है। Characterized by straightening of the arm and legs on the side where the neck turns and bending of elbow and knee on the opposite side. बच्चा सुपाइन पोजीशन में लेटा हुआ है, उसको क्या करेंगे कि अगर, अ, राइट साइड में उसका गर्दन घुमाएंगे तो क्या होगा, राइट साइड का उसका लिम्ब जो है, हाथ और पैर, वो एक्सटेंड हो जाएगा, लेकिन इसके अपोजिट लेफ्ट साइड वाला क्या होगा, एल्बो फ्लेक्स हो जाएगा। तो ये एसिमेट्रिकल टोनिक नेक रिफ्लेक्स होता है, जिस साइड घुमाएंगे उस साइड एक्सटेंड हो जाएगा, उसके अपोजिट साइड फ्लेक्स हो जाएगा। और STNR में क्या होता है, सिमेट्रिकल टोनिक नेक रिफ्लेक्स, इसमें क्या होता है कि ये इंटीग्रेट्स बाई एट और ट्वेल्व, आठ और, अ, आठ से बारह महीना में ये इंटीग्रेट होता है। Characterized by the infant assuming a crawling position when neck is extended. बच्चा को ऐसे लेटाए हुए हैं पेट के बल, उसका नेक जब पीछे की तरफ ऐसे एक्सटेंड किया जाएगा तो वो क्या करेगा, क्राउलिंग पोजीशन, मतलब चार, अ, दोनों हाथ और दोनों पैर पे जो चलने वाला ये होता है, तो क्राउलिंग पोजीशन पकड़ लेगा बच्चा। ये सब लॉस्ट होते हैं ये इस तरह के बच्चे में cerebral palsy. Tonic labyrinthine reflex should disappear by 3.5 years, साढ़े तीन साल में ये डिसअपियर होता है। When the head of the infant is tilted behind, the back and the body of the infant arches backwards. इसमें क्या होता है कि जब बच्चे का सिर पीछे की तरफ किया जाएगा तो back and the body of the infant arches backward, तो क्या होगा कि आर्च पूरा एक ऐसे आर्च बनाएगा, उसका बैक और बॉडी पूरा, पैर पूरा आर्च की तरह नौका शेप में बनाएगा। तो ये होता है टोनिक लेबिरिंथिन रिफ्लेक्स। एक होता है बेबिंस्की साइन या बेबिंस्की रिफ्लेक्स, ये अपर मोटर न्यूरॉन लीजन में होता है, ये सीपी वगैरह के केस में होता है, बहुत सारे न्यूरो-, न्यूरोलॉजिकल केस में, एडल्ट में भी ये प्रेजेंट होता है, पैथोलॉजिकल रिफ्लेक्स है। बेबिंस्की साइन को डिटेल में।
एबनॉर्मल गेट पैटर्न सीपी में, तो गेट का मतलब होता है कि pattern of movement, coordinated movement. जैसे हम जो चलते हैं, हमारे चलने का जो पैटर्न बोलते हैं, नॉर्मल गेट पैटर्न होता है, पैटर्न ऑफ कोऑर्डिनेटेड मूवमेंट। और जिनका कोऑर्डिनेशन गड़बड़ हो जाएगा तो उनमें पैथोलॉजिकल गेट हो जाएगा, एबनॉर्मल गेट हो जाएगा। तो देखते हैं कि इसमें गेट पैटर्न में क्या होता है। एटैक्सिक सीपी में एटैक्सिक गेट मिलता है। सीजरिंग गेट, सीजरिंग गेट में स्पास्टिसिटी के चलते स्पास्टिक सीपी में ज़्यादा मिलता है। तो इसमें क्या होता है कि स्पास्टिसिटी की वजह से नॉर्मल गेट पैटर्न नहीं होता, तो बच्चा ऐसे जब चलेगा तो लेग को क्रॉस करके, सीजर जैसे कैंची होता है उसी तरह क्रॉस करके चलता है। वाडलिंग गेट, कुछ केस में वाडलिंग गेट भी मिलता है, जैसे ये में मिल रहा था ऑस्टियोआर्थराइटिस में मैंने बताया था वाडलिंग गेट, उसी तरह का इसमें होता है। एबनॉर्मल ओरोमोटर फंक्शन की बात करते हैं। ओरोमोटर फंक्शन मतलब बोलचाल का, तो उसमें देखते हैं कि क्या क्या होता है। इम्पेयर्ड या एब्सेंट स्पीच, किसी किसी में इम्पेयर्ड स्पीच होगा या फिर स्पीच एब्सेंट होता है। एप्राक्सिया है, प्राक्सिया एक कंडीशन होता है जिसमें क्या होता है कि poor transmission of signals from brain to the muscles responsible for speech. हमारे ब्रेन से जो सिग्नल आता है, जो मसल रिस्पॉन्सिबल होता है बोलने के लिए, हमारे लैरिंग्स से लेकर और जितना भी फेशियल मसल होता है जो स्पीच में हेल्प करता है, उन तक सिग्नल नहीं पहुंच पाता है ब्रेन से, या फिर सिग्नल इम्पेयर्ड होता है, तो उसको एप्राक्सिया बोलते हैं। डिसआर्थरिया, डिसआर्थरिया में क्या होता है, due to involuntary muscle contraction the voice is slurred. Involuntary muscle का ज़्यादा कॉन्ट्रेक्शन होने की वजह से क्या होता है कि वॉइस स्लर्ड हो जाता है, मतलब हकलाना जो होता है, हकला हकला का जो बोलता है, तो इसमें क्लियर नहीं होता, डिसआर्थरिया बोलते हैं इसको। डिफ़िकल्टी ब्रीदिंग, ब्रीदिंग का भी मसल की वजह से ही होता है, कोऑर्डिनेटेड नहीं होगा, इनकोऑर्डिनेटेड वे में होगा तो इसमें ब्रीदिंग में भी प्रॉब्लम होगा। आर्टिकुलेटिंग, आर्टिकुलेटिंग का मतलब क्या होता है कि लैरिंग से लेकर जॉ से लेकर हमारा बोलने के लिए जितना लिप्स जो भी मसल रिस्पॉन्सिबल है हमारा बोलने के लिए, अगर प्रॉपर कोऑर्डिनेटेड नहीं हो पाएगा तो ये इसमें प्रॉब्लम होगी, वॉइसिंग में प्रॉब्लम होती है। तो ये हो गया clinical sign and symptoms of CP.